Labour and industrial law by Desi LLB. पहला टॉपिक जो हम करेंगे वो है trade union act 1926। इसके अंडर होगा trade union, page number four पे। Trade union, यूनियन माने समूह, ठीक है। पहले देखते हैं डेफिनेशन trade union की। Trade union की डेफिनेशन जो है वो trade union act 1926 के सेक्शन टू एच में दी हुई है। तो जैसे हमने देखा trade union जो है यूनियन है, समूह है, तो इसकी डेफिनेशन कह रही है कॉम्बिनेशन या एसोसिएशन है, एक तरह से यूनियन है, ठीक है, समूह है, जो कि टेम्पररी कुछ समय के लिए भी हो सकता है और परमानेंट, परमानेंट भी हो सकता है। इसके दो पर्पस हैं। पहला पर्पस है रिलेशंस रेगुलेट करना, दूसरा है रेस्ट्रिक्टिव कंडीशंस इम्पोज करना। तो किसके रिलेशंस रेगुलेट करना, वो है workman and employers, workman and workman, employers and employers, मतलब वर्कर्स वगैरह और उनके एम्प्लॉयर मालिक वगैरह जो हैं फैक्ट्री इंडस्ट्री के, उनके बीच के रिलेशंस रेगुलेट करना और वर्कर्स के आपस के बीच के रिलेशंस को रेगुलेट करना, संबंधों को रेगुलेट करना। तीसरा एम्प्लॉयर्स के आपस के बीच के संबंधों को रेगुलेट करना। तो ये तो हुआ रेगुलेटिंग रिलेशंस। दूसरा पर्पस जो है इसका है रेस्ट्रिक्टिव कंडीशंस लगाना, किसके ऊपर, किसी ट्रेड और बिजनेस के कंडक्ट के ऊपर, ठीक है। तो ये दो तो इसके पर्पस हुए। और कोई भी दो या दो से ज़्यादा ट्रेड यूनियंस का फेडरेशन जो है वो खुद भी trade union ही कहलाएगा, ठीक है। तो फेडरेशन भी trade union के अंडर ही इंक्लूड होता है। तो डेफिनेशन में क्या देखा कि trade union जो है वो कॉम्बिनेशन और एसोसिएशन है जो कि टेम्पररी और परमानेंट भी हो सकता है। इसके दो पर्पज़ हैं, रिलेशंस को रेगुलेट करना और दूसरा रेस्ट्रिक्टिव कंडीशंस लगाना। कोई भी फेडरेशन जो है दो या दो से ज़्यादा ट्रेड यूनियंस का, वो खुद भी trade union ही है। तो ये हो गई डेफिनेशन trade union की। क्वालिफिकेशंस क्या क्या हैं trade union का मेंबर या ऑफिस बेयरर ऑफिशियल बनने के लिए? तो मेंबर बनने के लिए क्वालिफिकेशन जो है वो ये है कि व्यक्ति की उम्र जो है पंद्रह साल या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। और trade union का ऑफिस बेयरर या फिर उसके एग्जीक्यूटिव का मेंबर बनने के लिए क्वालिफिकेशन है कि उम्र अट्ठारह साल या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। कुछ और कंडीशंस हैं ऑफिस बेयरर बनने के लिए, वो ये है कि वह व्यक्ति कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड ना हो किसी ऐसे अपराध के लिए जो कि अनैतिक हो, ठीक है, और उसको जेल की सज़ा ना हुई हो। तो ये कंडीशंस और पूरी होनी चाहिए, तभी वह ऑफिस बेयरर बन सकता है। अगर ऐसा हुआ है, कन्विक्शन और इम्प्रिजनमेंट उसका हुआ है, तो जब तक उसके पाँच साल ना पूरे हो जाएँ उसके छूटने के बाद, उसकी रिलीज़ के बाद, उसकी रिहाई के बाद, तब तक वह ऑफिस बेयरर नहीं बन सकता unless five years have elapsed since his release. Okay, ये हुई qualifications. Can an outsider be office bearer? अब कोई Trade Union है, वो किसी इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, वह इंडस्ट्री मान लो कॉटन मिल है तो कॉटन मिल की Trade Union है। अब कोई आउटसाइडर है जो इस इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ नहीं है, वह आउटसाइडर माना जाएगा। अब कोई आउटसाइडर जो है इस Trade Union के ऑफिस बेयरर बन सकते हैं, कोई बन सकता है? तो इसका आंसर है यस। टोटल ऑफिस बेयरर जो हैं उनका पचास परसेंट तक जो है वो आउटसाइडर बन सकते हैं। और जो लोग इस इंडस्ट्री से ही जुड़े हुए हैं, इसमें ही एंगेज्ड हैं, इसी में एम्प्लॉयड हैं, इसी में काम करते हैं, the persons actually engaged और employed in industry to which the union is connected not less than fifty percent. तो ये Trade Union जो है, अब इसका ऑफिस बेयरर जो हैं, सारे ऑफिशियल्स जो हैं, मान लो हंड्रेड हैं, तो इसमें जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए जो लोग हैं उनकी संख्या ऑफिस बेयरर में पचास परसेंट से कभी भी कम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया Trade Union कंप्लीट। ये पीडीएफ जो है labour and industrial law की, अगर इसको लेना चाहते हैं, इसमें इंटरेस्टेड हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में लिंक डाल देंगे, वहाँ से ले सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो है वो है रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस।